इस हमले के पीछे इसराइल का हाथ बताया है हाला कि इसराइल ने इस पर फिल हाल चुपी साधी हुई है माना जा रहा है कि इस हमले के जिम्मेदारी लेने से बच रहा है दावा है कि इरानी दूतावास पर हमला कर इसराइल से बहुत बड़ी चूप हो गई है महीं प्रतिशोद की आग में जुलस रहे इरान ने भी तूरंद तीखी प्रतिक्रिया देते हुए इसराइल से इस हमले का बदला लेने की कसम खाई है जाहेदी के जनाजे में शामिल हुए इरान के सेना प्रमुक जनरल मुहम्मद बागेरी ने हुमकार भरी है उन्होंने कहा है कि इरान ये तै करेगा कि बदला कब और कैसे लेना है उन्होंने कहा कि आपरेशन का समय प्रकार और योजना हम बनाएंगे और ये इस तरह की होगी कि इसराइल अपने किये पर पश्टाएगा ये निश्चित होगा, बता दे कि एरान ने टैश में आकर इसराइल को धमकी नहीं दी है, बलकि खतरनाक हत्यारों का ट्रिगर लिए बैठे एरान के पास वाकई तबाही मचाने वाले हत्यार हैं, ये एरान के खुखार हत्यार लाल सागर को पार कर इसराइल पर हमला करने का भी मादा रखते हैं, इरानी समाचार एजनसी आईसने ने अपनी रिपोर्ट में खुलासा किया कि अगर इसराइल और इरान में जंग होती है, तो इरान के पास लंबी दूरी के कई खतरनाक हत्यारों का जखीरा है, जो कि इसराइल का नक्षा बदलने का दम खम रखते हैं रिपोर्ट के मताबिक इरान के पास इसराइली सरजमी पर हमला करने के लिए पर्याब्त दूरी वाली नौ परकार की मिसाईले हैं, न्यूज अजनसी ने कई इरानी बलेस्टिक मिसाईलों का खुलासा किया है, ऐसा दावा किया जा रहा है कि इरान ड्रोन और क्रूज मिसा इसले से ये मिसाईले सीधे इसराइल में तबाही ला सकती हैं, सैजल मिसाईल ये 2000-2500 किलोमीटर की दूरी तक निशाना लगाने में सक्षम है, इसकी अधिक्तम स्पीड 12-14 मैक है, हुर्रम शहर 4 और्फ खैबर मिसाईल जो की मैक 5 की रफतार से 2000 किलोमीटर की दूरी तक निशाना लगाने में सक्षम है, इम एडी मिसाईल 2-7 मैक की रफतार से 2000 किलोमीटर की दूरी तक लक्षे को भेदने की शमता रखती है, शहाब 3 मिसाईल मैक 7 की स्पीड से 2000 किलोमीटर तक दुश्मन पर हमला करने में सक्षम है, कादर मिसाईल मैक 9 की रफतार और 1950 किलोमी किलो मीटर की रेंज में हमला करने में सक्षम है। मालूम हो कि दूतावास पर हमले के बाद से एरान बौखलाया हुआ है। जनरल रहीम सफवी ने चेताते हुए कहा कि हमले के बाद से इसराइल का कोई भी दूतावास अब सुरक्षित नहीं है। इरान इसराइल को दूतावास के हमले का आए ना दिखाने का आम मादा रखता है।